UPSC civil services examination for prelims for 2024 ये 16 जून को होने वाला है और अब ये लास्ट मोमेंट चल रहा है। लास्ट के जो ये 50 दिन है जिसमें आपको अपना 100% देना है। ये वही मैराथन का दौड़ है जिसमें आप अपने अंतिम फेज में हैं, जहां पर आप जितना तेज दौड़ सकते हैं उतना तेज दौड़ना है। लेकिन दौड़ना कहां पे है? दौड़ना है आपको अपने सिलेबस को कवर करने में। सिलेबस में जो कि UPSC के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन नोटिफिकेशन में ही दी गई है, current affairs, history, geography, polity, economics, general issues on environment और साथ साथ में जो जनरल साइंस है। अब यहां पर कवर करने के लिए एक तो स्टैटिक पोर्शन होती है और दूसरी होती है करंट अफेयर्स की। करंट अफेयर्स के लिए PT 365 की सारी मैगजीन डिस्कस हो रही है। चैनल पर आप जा करके वन बाय वन करके चेकआउट भी कर सकते हैं और इसको गो थ्रू कर सकते हैं। स्टैटिक पोर्शन के लिए आप पास्ट ईयर के जो क्वेश्चंस हैं उसको रिव्यू कर सकते हैं। इस पास्ट ईयर के क्वेश्चन के इस नई सीरीज में हम लोग फोकस करने वाले हैं बेसिक अंडरस्टैंडिंग पे, एलिमिनेशन टेक्निक को किस तरीके से यूज किया जाए, गेस वर्क कैसे किया जाए, पास्ट ईयर से जो भी इंफॉर्मेशन हम फेच कर सकते हैं जिससे कि हम जो भी आने वाले क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकें। इसके अलावा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना है, अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स और जो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं, पीटी मैगजीन से क्या-क्या चीजें लाई जा सकती हैं, 2013 से UPSC के क्वेश्चंस किस तरीके के आ रहे हैं और कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो हम लोग डेली लाइफ से भी निकालते रहते हैं, जो कि एक्सक्लूसिवली सिलेबस में तो नहीं है लेकिन कहीं ना कहीं चाहे न्यूज़पेपर में या मैगजीन में या आर्टिकल्स में आए दिन आते रहते हैं, जिसका कि हम लोग यूज कर लेते हैं अपने क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। इस सीरीज को आप इनरोल कर सकते हैं 500 फी में, या फिर किसी तरीके की क्वेरी या फिर इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप WhatsApp नंबर या ईमेल पर ईमेल करके अपने क्वेरी को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। साथ ही साथ में आप लोग कमेंट बॉक्स में यह भी जरूर लिखिए कि हम लोग किस सब्जेक्ट के साथ में अपना ये डिस्कशन सीरीज स्टार्ट करें।